नमस्ते है जी, दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर धायवान, आपका अपना रेकी मास्टर आज हम healing psychology से related और भी बहुत सारी बाते करने माले हैं रेकी healing में एक बहुत important part ये भी है कि आप अपने मन पसंद career को, मन पसंद job को, मन पसंद future में जो आप ऐसे abundance related, prosperity से related चीज़ों को कैसे अपनी life में attract कर सकते हैं कैसे उसे manifest कर सकते हैं, इस बारे में हमारे गुरों ने हमें सिखाया है तो आज आपका सवाल था कि job, मन पसंद job, मन पसंद नौ कई, मन पसंद business, मन पसंद काम के लिए कौन से रेकी healing करने चाहिए, जिसे करने के बाद आप वहां तक पहुंच सकें या उसे अपने तक खीस सकें दोस्तों ये कुछ तरीका थोड़ा divine है, थोड़ा magical भी है, और थोड़ा patience रखने वाला भी है क्योंकि अगर आपको मन पसंद job चाहिए, तो आपका मन पसंद क्या है, ये सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि क्या specific salary, क्या specific जगह, क्या specific company, या specific जो भी हो, atmosphere वो आपको पहले एकदम clear होनी चाहिए, कि आप actually में क्या चाहते हो, अच्छी job का मतलब आपका क्या है, आप अच्छी job से अपने अंदर क्या feel करते हो, जैसे कि कुछ लोगों के लिए अच्छी job का मतलब है कि natural place पे काम करना, like पहाडी में, जंगलों के आसपास, खुबसरत वादियों के पेच में, कुछ लोगों के लिए अच्छी job का मतलब है किसी corporate place पे, एक अच्छी building में, AC वाले जगह पे, एक metro city पे काम करना, कुछ लोगों के लिए अच्छी job का मतलब है कि गोवा या जगनतपुरिया समुंदर के खिनारे किसी hotel पे काम करना, किसी उस तरह के जगहों पे काम करना, कुछ लोगों के अच्छी job का मतलब यह है कि, किसी space scientist बनना, like NASA, इस तरह के जगहों पे काम करना, उनकी college education के एसाफ कुछ लोगों के लिए अच्छी job का मतलब government job हो सकता है, कुछ लोगों के लिए private job हो सकता है, कुछ लोग entrepreneur बनना चाह सकते है, या कुछ लोग business करना चाह सकते है, तो specific क्या है, यह पहले आपको writing format decide करना हो, अब हम शुरू करते है, process किया होगा इस healing के लिए, यह 5 process से होके गुजरेगा, जिसमें से एक तो मैंने आपको पहले ही बता दिया, लेकिन मैं इसे फिर से लाइन से दूँगा, पांचवे नमबर में actual healing हो गया हमारी, तो पहला नमबर होता है gratitude, आज आप जिस इस्तिती में भी हो, जो भी आपने पढ़ाई कर रहे हो, जो भी आप नौकर जोब शाहिए, लेकिन कभी भी मन में ये बात लेकर मताना कि मैं उसे संतुस्ट नहीं हो, उस जोब में ये प्राबलम है, ऐसी प्राबलम है, ये प्राबलम है, मुझे जोब बहुत पसंद नहीं है, मुझे salary कम मिल रही है, मुझे मेरा शोशन हो रहा है, मैं ज़्यादा का कि जो भी है जैसा भी है आपको वहां से काम मिल रहा है दो वक्त की रोटी मिल रही है कुछ तो मिल रहा है इज़त ही सही मिल रही है इज़त है क्योंकि काम से ही लोगों को इज़त मिलती है एक बहुत पुरानी कावत है कि जब भी लोग आपसे यह पूछते हैं कि आप क्या क तो जब भी आप हेलिंग के लिए बैठेंगे अपने ड्रेम जॉब के लिए तो सबसे पहला काम होगा ड्याटिटूड कमर सीधे करेंगे एक मुद्रा बनाएंगे ध्यान मुद्रा जिसमें नाखोन आपस में नहीं टकराते ठेक है ध्यान मुद्रा में हमेशा जिया रखना कि हमारे यह दोनों इसकी नापस में मलती है पिर दूसरा यह होता है मेंडल फिंगर को आप अंगुठे से इस तरह से दबा सकते हैं इसे कुबर मुद्रा बोलते हैं इस मुद्र manifestation के लिए हमेशा इस मुद्रा का इस्तेमाल किया जाता है, अगर आप इसमें comfortable हैं, तो आप इस मुद्रा का इस्तेमाल किजिए, और deep feeling के साथ gratitude की practice किजिए, अगले एक मिनट तक. दूसरा, जो कि मैंने starting में समझा दिया था, specify करना है कि आपको किस तरह का job करना है, आपका मतलब क्या है अच्छा job से, उसको clear करना है, writing form में लिखना है, तीसरा और सबसे important है, कि आपको ये मालूम होना चाहिए कि आप कितनी salary की job मांग रहे हो, ये ने की 50,000 रुपए की salary है, ये 60,000 रुपए की salary, ये 80,000 रुपए की salary, माना कि आपने 80,000 रुपए salary की job demand करी है, अपने qualification के दम पर, जो भी आपने सीखा है, जो भी आपने पढ़ा है, यहां रखना, आपकी qualification क्या है, ये value नहीं करता है, आपके salary पर, अगर आप सबसे अच्छा घास काटना भी जानत है, तो भी आप 80,000 की salary, अचीव कर सकते हैं, तो यहां confused नहीं होना है, तो अपनी salary को लेकर भी आप बिल्कुल रहेंगे, कि हाँ, मुझे 80,000 की salary चाहिए, या 1,00,000 की salary चाहिए, या 60,000 की, fluctuation नहीं आना चाहिए, कि मनी मन में, यार कुछ दिन हुआ, तो चलो 40,000 वाले मे हम चले जाएंगे, 30,000 की salary मिली, तो भी हम चले जाएंगे, तो यह universe को mixed messages जाते हैं, तो वो confused हो जाते हैं, कि वो आपको क्या दे, फिर result भी mixed वाला ही आता है, फिर आप बोलेंगे कि अच्छे से नहीं हो पाया, चौथा और सबसे important है, कि आपको महसूस करना है, कि आप job पा कैसे इस्तिमाल करेंगे, कहाँ donate करेंगे, कहाँ खर्श करेंगे, कहाँ save करेंगे, कहाँ invest करेंगे, और कैसे आप अपनी happy life में उस पैसों का इस्तिमाल करेंगे, इन सब चीज़ों को visualize करना है, feel करना है, देखो, कोई भी, कोई भी healing is difficult to feeling, कोई भी healing के बगार नहीं हो सकती, चाहे वो आपकी हो, चाहे किसी और की हो, यहाँ पर हम एक बात जरूर कहेंगे, रेकी healing, law of attraction से कोई अलग नहीं है, चीज़ें सारी वही हैं, बस formulas और जादा अच्छे हैं, यह ancient healing formula है, law of attraction कहीं, तो आपको समझना होगा कि आपको feel करना है, तो यह चारों चीज़ जिसे मैं summarize कर देता हूँ, gratitude, specify your job, salary, about specification, और सबसे important feel करें की कैसा महसूस करेंगे आप, now इसके बाद आता है main चीज, as a reiki healer, आपको अपने पूरी reiki healing के calling process को compete करना है, आवान करना है, रेकी का, अपने हाथों को rub करना है, और अपने मणी पूर्चकर पर रखना है, मणी पूर्चकर क्यों क्योंकि ये associate होता है, abundance से, prosperity से, ये समर्दी से associate किया जाता है, तो हमें अपने मणी पूर्चकर में, solar plexus चकर पे अपनी दोनों हाथों को रखना है, और healing करनी है, healing, देखिए, जो healers हैं, जिन्होंनों रेकी healing सीख रखी है, जिन्होंने first level, second level, third level में से कोई भी कर रखा है, वो तो ये easy कर लेंगे, लेकिन जिन्होंने रेकी healing नहीं सीखिया, उन्हें भी चंदा करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि रेकी healing, it's a formula, रेकी healing सीखने से आपके इंदर रेकी नहीं आती है, रेकी healing यानि की प्राण ऊर्जा की ये शक्ती आपके नदर पहले से मौजुद है, रेकी healing तो सिर्फ एक formula है, जो उसे, एक tool है, जो उसे manifest करने के लिए, उसे बहार निकाने के लिए, उसे project करने क के लिए इस्तिमाल के जाती है तो जो रेकी हिलिंग नहीं जानता है वो भी अपना हाथ इस तरह से रब करेंगे और मनिपूर चक्र पे रखेंगे जिसका लोकेशन आपकी नैवल से आपकी नाभी से चार उंगली या पांच उंगली उपर होता है मतलब कि हाड चक्र से चार उंगली नीचे और नैवल से चार उंगली ऊपर बिचो बिच होता है मनिपूर चक्र यहाँ पे आएंगे और उसकी हिलिंग करेंगे अगले तीन से चार मिनट अफर्मेशन देदेंगे एक खुबसुरस अफर्मेशन तयार कर लेजे अपने जॉब के लिए जो भी स्प कंपनी का नाम हो, कंपनी का नाम समझ में नहीं आता है तो इस तरह का जॉब मुझे चाहिए इस तरह से आप इतना क्लियर हो जाए अपने जॉब को ले करके कि मुझे इस तरह की जॉब इस तरह की सेलरी इस तरह की जगह पर जॉब चाहिए जहां का महल ऐसा ऐसा है और इस सवाल बनता है कि कितने दिनों में ये हो जाएगा देखिए दिन गिनना छोड़ दीजे यूदि दिन गिनों अगर मैं आपको बता दूं कि इतने दिन में हो जाएगा तो आप वहां तक कि सिर्फ आपकी speed पर depend करता है कि time और space को आप कैसे cover करोगे यह सिर्फ आपके speed पर depend करता है आप कितने luck के कितने विश्वास के साथ कितने गहरे उतर की healing process को करते हो जो कि सिर्फ 10 minute का है दिन में कितने बार करना चाहिए मैं आपको advise करूँगा कि एक बार तो करेंगे ही same time same जगा पर करें तो सबसे अच्छा होगा नहीं होता है तो कोई बात नहीं और दिन में अगर दो बार कर पाया है तो यह सोने पर सुहागा है आपकी speed बहुत fast हो जाए I hope कि इस वीडियो में मैंने आपको सब को समझा पाया कि रेके healing के थरूँ इस healing process के थरूँ कैसे हम अपने dream job को पा सकते हैं अगर इसी तरह के और भी कोई सवाल हो तो आप comment में पूछ सकते हैं अगर इस वीडियो में मुझसे कुछ मिस हो गया हो तो question मैं आके मुझसे पू कि अबाया एक कि ऑम करें से तुमादार मोशार में मिस हो तो Laughter